Hello guys, I am Nikki और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel IQ students point. So guys, हमारा एक सब्जेक्ट है बीए पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स का, Colonialism Nationalism In India. So ये जो बीए पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स को के स्टूडेंट्स को दिया गया है, ये main core, third main core दिया गया है। First main core, second main core का, अ, जो सिलेबस है ऑलरेडी प्रीति मैम आपको बता चुकी हैं। जेनरिक इलेक्टिव में आपको इंग्लिश का और हिस्ट्री का और, अ, आपको मैथ्स का, इको का, कॉमर्स का, इनमें से मैक्सिमम सब्जेक्ट्स का सिलेबस आपको प्रीति मैम बता चुकी हैं। ईवीएस का सिलेबस आपको ऑलरेडी हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में प्रोवाइड कर दिया गया है एंड साथ में क्लासेस भी आपको प्रोवाइड कर दी गई हैं। स्किल एनहेंसमेंट में तीनों कोर्स का सिलेबस आपको प्रोवाइड किया गया है एंड वैल्यू एडिक्शन कोर्स में संस्कृत को छोड़ के बाकी सारे सब्जेक्ट्स का सिलेबस आपको बता दिया गया है बोथ मीडियम में, ठीक है। जैसे स्पेशली पॉलिटिकल साइंस का इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम में, हिंदी तो हिंदी ही रहेगी और इंग्लिश तो इंग्लिश है। सो, सबसे पहली यूनिट है हमारी Colonialism And Nationalism. तो सबसे पहले हमें उपनिवेशवाद और राष्ट्रवाद क्या है वो पढ़ना है। इसके मेन पर्सपेक्टिव पढ़ने हैं, Colonialism, लिबरलिज्म पढ़ना है उसमें कि मेन पर्सपेक्टिव क्या है उसके, ठीक है। उदारवाद, मार्क्सवाद और पोस्ट Colonialism, उपनिवेशवाद को हमें यहाँ पर पढ़ना है। ये तीनों ही जो हमारे, अ, पर्सपेक्टिव्स हैं, दृष्टिकोण हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। परिप्रेक्ष्य बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इन, ये इतने इंपॉर्टेंट है कि इन पर सेपरेट क्वेश्चन आपका आएगा ही आएगा, चाहे कुछ भी हो जाए। इसके अलावा हमें इसी यूनिट में approaches to the study of nationalism in India पढ़नी है, ठीक है। अप्रोचेस और अलग से अप्रोचेस पढ़नी है, नेशनलिस्ट पढ़नी है, इम्पेरियलिस्ट पढ़नी है, मार्क्सिस्ट पढ़नी है और साथ में हमारे सबल्टर्न जो हैं उनको पढ़ना है, ठीक है स्टूडेंट। सो ये जो है आपकी फर्स्ट यूनिट वो तो कंप्लीट हो गई है। नेक्स्ट यूनिट है colonial role in India and its impact. इसका इम्पैक्ट क्या पड़ा है और कॉलोनियल का रोल क्या है। इसमें सबसे पहला पॉइंट है colonial ideology of civilising mission, utilitarians and missionaries को पढ़ना है, उपयोगितावादी को और मिशनरीज को। मिशनरीज का बेसिक काम होता है, कोई एक मिशन होता है उनका, कि जैसे एग्जाम्पल के तौर पे अगर हम क्रिश्चियन मिशनरीज की बात करें तो वो लोग सिर्फ क्रिश्चियन धर्म को फैलाने का उनका एक मकसद होता है। उसके अलावा और भी तरीके की मिशनरीज होती हैं, उन मिशनरीज को उन सारी हम वो अपनी क्लास में पढ़ेंगे जब हम क्लासेस कंटिन्यू करेंगे। नेक्स्ट पॉइंट है impact on agriculture, land relations, relations, industry and ecology, ठीक है। इम्पैक्ट पढ़ना है एग्रीकल्चर का, लैंड रिलेशंस का, इंडस्ट्रीज़ का, इकोलॉजी का, कि क्या इम्पैक्ट पड़ा है।
इसके बाद यूनिट थर्ड है रिफॉर्म्स एंड रेसिस्टेंस, ठीक है, सुधार और प्रतिरोध। सबसे पहले पॉइंट में हमें पढ़ना है फ्रीडम स्ट्रगल ऑफ 1857। उसके बाद हमें दूसरे पॉइंट में major social and religious movements पढ़ने हैं। सोशल एंड रिलीजियस आंदोलन क्या-क्या हुए थे वो सारे 1857 के और उसके बाद के। Education and the rise of the newly middle class की एजुकेशन मिडिल क्लास में किस तरीके से उभर रही थी आज़ादी के बाद का 1850 सॉरी आज़ादी से बीच का जो 1857 की बात हो रही है वहाँ पर, ठीक है। इसके अंदर आपने देखा होगा, जैसे अगर हम एग्जाम्पल के तौर पे बात करें तो हमारे, अ, जो पुराने पुराने बहुत बड़े बड़े फिलोसफर्स रहे हैं, सब हैं, इंडिया के भी रहे हैं, तो वो लोग पढ़े लिखे हैं, आगे बढ़े हैं आज़ादी ना होने के बावजूद भी। तो वो सब कैसे हुआ, क्या हुआ, किस तरीके से एक मिडिल क्लास में, क्योंकि ज़्यादातर लोग मिडिल क्लास ही थे, तो उन लोगों में किस तरीके से एजुकेशन उभरी है, राइज हुई है, हमें वो पढ़ना है। यूनिट फोर में हमें nationalist politics and expansion of its social basis पढ़ने हैं। सबसे पहले पॉइंट में हमें phases of the nationalist movement पढ़ना है, जिसमें हमें लिबरल कॉन्स्टिट्यूशनलिस्ट पढ़ने हैं, स्वदेशी पढ़ने हैं, रेडिकल्स पढ़ने हैं और मुस्लिम लीग की स्थापना कैसे हुई थी, फॉर्मेशन कैसे हुआ था, उसको पढ़ना है, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। दूसरा है Gandhian mass mobilisation, non cooperation movement जो था वो पढ़ना है, सिविल डिसोबीडिएंस पढ़ना है और जो हमारा भारतीय छोड़ो आंदोलन था वो पढ़ना है, भारत छोड़ो आंदोलन, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरा है रिवॉल्यूशनरी सोशलिस्ट एंड कम्युनिस्ट, क्रांतिकारी, समाजवादी और कम्युनिस्ट तीनों पढ़ने हैं इसमें कि तीनों का क्या रोल रहा है इन सब चीज़ों में और उसको डीपली हम समझेंगे भी। उसके बाद हमें इसी यूनिट में, इस यूनिट को तीन चार से ज़्यादा पॉइंट्स में डिस्क्राइब किया गया है, तीन चार से ज़्यादा इसके अंदर चैप्टर्स हैं। So communalism in Indian politics, भारतीय राजनीति में सांप्रदायिकता क्या थी, ठीक है, जैसे सांप्रदायिक दंगे हुए, ये सब हुआ, सारी चीज़ें होनी शुरू हुई थी, सब कुछ था, तो उन सब चीज़ों के रिगार्डिंग यहाँ पर हम बात करेंगे। उसके अलावा है the two nation theory, negotiation और पार्टीशन, ठीक है, ओवर पार्टीशन, दो राष्ट्र सिद्धांत विभाजन पर बातचीत, पाकिस्तान हिंदुस्तान बना था ना, ये वो वाली चीज़ है कि वो कैसे बना था, तो इसलिए उससे पहले हमें सांप्रदायिकता पढ़ाया जा रहा है, ठीक है। सांप्रदायिकता हम पढ़ेंगे क्योंकि सांप्रदायिक दंगे भी होने लगे थे लास्ट टाइम पे, सारी चीज़ें होने लगी थी, इस वजह से हमें इसको भी पढ़ना है। एंड लास्ट यूनिट है हमारी सोशल मूवमेंट। सोशल मूवमेंट है सामाजिक आंदोलन, इसमें हमें श्रमिक पढ़ने हैं, महिलाएँ पढ़नी हैं, जाति विरोधी आंदोलन जो हो रहे थे हमें वो सब इसके अंदर पढ़ने हैं। ओके स्टूडेंट, सो आप लोगों को अब मुझे बताना है कि हम इसकी क्लासेस किस हिसाब से लें, सैटरडे संडे लें या फिर आप लोगों को, अ, टी टी एस चाहिए, एम डब्ल्यू एफ चाहिए, क्योंकि इसमें जो आपका डी एस सी वन है, U P T understanding political theory, उसकी क्लासेस ऑलरेडी चैनल पर अपलोडेड हैं, बाकी जो क्लासेस हैं वो कंटिन्यू हो रही हैं।
वीक के हिसाब से प्रोवाइड की जा रही हैं। तो आप हमें ये भी बता दीजिए कि आपको क्लासेस इस सब्जेक्ट के किस हिसाब से चाहिए। सो स्टूडेंट, अगर आप लोगों को कोई सिलेबस के रिगार्डिंग डाउट हो या कोई भी क्वेश्चन हो या सजेशंस हो तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स या Telegram चैनल पे पूछ सकते हैं। So thanks for the watching and best of luck all.